आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ बोला है कि the set which was all the species planar, जिसमें सारी स्पीशीज क्या है प्लेनर है, वो आपको बतानी है। तो देखो फर्स्ट सेट में आपको क्या गिवन है आई थ्री माइनस, देन आपको गिवन है सी ओ टू, देन आपको यहाँ पे क्या गिवन है जिनॉन एफ फोर, फिर गिवन है मुझे आई टू सी एल सिक्स। तो हमें वही चीज़ देखनी है। देखो अगर मैं इसकी बात करूँ तो हाइब्रिडाइजेशन निकालूँ तो देखो ये आपका आई आई टू इस तरीके से होगा, ठीक है। यहाँ पे अगर हम देखें तो बेसिकली हाइब्रिडाइजेशन कैसे निकालते हैं, number of valence electron central atom पे plus number of monovalent atom plus minus हम क्या करते हैं यहाँ पे charge and divided by whole divided by क्या होता है हमारा टू। तो देखो यहाँ पे हमारा वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेवन है प्लस दो monovalent atom plus one divided by two, यानी कि फाइव आ गया। यहाँ पे तीन क्या होते हैं लोन पेयर, दो क्या होते हैं आपका बॉन्ड पेयर, ठीक है। तो देखो अगर इसका स्ट्रक्चर देखें तो ये बेसिकली कुछ इस तरीके से होता है, ये आपका आई, ये आपका आई, और यहाँ पे हमारे पास क्या होता है लोन पेयर होते हैं, तीन क्या होते हैं आपके लोन पेयर, तो ये एक दो तीन हो गए, और ओवरऑल क्या आ जाएगा इस पे नेगेटिव चार्ज। तो अगर हम देखें तो ये जो आपकी स्पीशीज होती है ये आपकी क्या होती है इस तरीके से, ये हमारा लीनियर होती है। इसको हम क्या कंसिडर करते हैं इस तरीके से, अगर इसकी शेप की बात करें तो क्या हो जाती है आपकी लीनियर, तो लीनियर हो गया। सी ओ टू की बात करूँ तो आपका सी डबल बॉन्ड ओ और इस तरीके से होता है, ये भी लीनियर होता है। जिनॉन एफ फोर की बात करूँ तो देखो एट प्लस फोर, क्योंकि ये क्या है noble gas divided by two, तो यानी कि यहाँ पे क्या आएगा सिक्स, यहाँ पे चार क्या होते हैं बॉन्ड पेयर और दो क्या होते हैं हमारे लोन पेयर। तो अगर मैं इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करूँ तो आपका एफ, ये आपका एफ, ये आपका एफ है, ये भी आपका एफ है, और यहाँ पे क्या होता है एक और एक ये वाला मेरा लोन पेयर। तो ये जो आपकी ये जो आपका होता है जिनॉन एफ फोर, ये आपका क्या होता है स्क्वायर प्लेनर, ये आपका क्या होता है स्क्वायर प्लेनर, ये भी प्लेनर हो गया। अब मैं आई टू सी एल सिक्स की बात करूँ तो basically I two C L six जो है वो हमारा एक डाइमर है जो आपका कुछ इस तरीके से होता है, सी एल, ये आपका सी एल, ये सी एल, ये आयोडीन, यहाँ क्लोरीन, यहाँ क्लोरीन, यहाँ दो क्लोरीन क्या होते हैं मेरे ब्रिज पे होते हैं। और ये जो आपकी स्पीशीज होती है, ठीक है, आयोडीन ट्राइक्लोराइड जो है एक इंटर हेलोजन कंपाउंड है आयोडीन और क्लोरीन का, ये हमारा क्या होता है सॉलिड स्टेट में अपने डाइमर फॉर्म में रहता है, ठीक है, आई टू सी एल सिक्स, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है, जिसमें दो ब्रिजिंग होते हैं और ये हमारा एक प्लेनर होता है, ठीक है। तो यानी कि ये भी आपका प्लेनर हो गया, ठीक है, क्योंकि लीनियर है। और ये हमारी क्या हो गई सारी की सारी, ये भी लीनियर है सी ओ टू, तो ये भी मेरा क्या हो जाएगा प्लेनर। तो हमारी सारी स्पीशीज क्या है यहाँ प्लेनर, तो ऑप्शन वन करेक्ट है। अब अगर सेकंड की बात करूँ तो देखो सी ओ टू हमने देख ही लिया है, सी ओ टू तो होता है आपका। एस एफ फोर की बात करूँ तो एस एफ फोर में आपका क्या हो जाएगा, ग्रुप सिक्सटीन का है, six plus four divided by two, यानी कि मेरे पास फाइव आ गया। तो यहाँ पे चार बॉन्ड पेयर है और एक क्या है लोन पेयर है, एक क्या है लोन पेयर है। तो अगर इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करोगे तो ये इस तरीके से होता है आपका एफ, एक एफ़ यहाँ पे, एक एफ़ यहाँ पे और एक यहाँ पे और एक हमारा लोन पेयर है, ठीक है। तो ये आपका लीनियर नहीं होता, मतलब ये प्लेनर भी नहीं है, तो हमारा ये नहीं होगा। यहाँ पे बोला है कि सारा होना चाहिए, तो अगर एक भी नहीं है तो ये आपका आंसर ही नहीं होगा। फिर भी अगर मैं सी एल एफ थ्री का भी देखूँ तो आपका सी एल एफ थ्री में अगर आप देखो तो सेवन, यहाँ पे देखो आप सेवन, क्योंकि हेलोजन ग्रुप सेवनटीन का है, plus three divided by two यानी कि पाँच, तीन बॉन्ड पेयर आते हैं और दो लोन पेयर आते हैं, ठीक है, तीन बॉन्ड पेयर और दो आपके लोन पेयर। तो ये हमारा यहाँ पे फ्लोरीन, एक फ्लोरीन यहाँ होता है, एक आपका यहाँ पे होता है और इस तरीके से दो लोन पेयर होते हैं, तो ये भी नहीं होता। इसके बाद आपको B R F five given है, तो अगर मैं यहाँ पे बी आर एफ फाइव की बात करूँ तो सिमिलरली इसमें seven plus five divided by two यानी कि सिक्स, यहाँ पे बॉन्ड पेयर होते हैं पाँच और एक हमारा क्या होता है लोन पेयर होता है, एक हमारा क्या होता है लोन पेयर होता है। तो आपका ब्रोमीन हो गया, एक दो तीन चार पाँच आपके इस तरीके से क्या हो जाएंगे फ्लोरीन हो जाएंगे और एक आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे इस तरीके से लोन पेयर हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी हमारा प्लेनर नहीं है, तो ऑप्शन टू तो कैंसिल ही था। अब इसमें हमने जिनॉन एफ फोर का देखा ही था, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे एच टू ओ की बात करूँ, देखो एच टू ओ की, तो एच टू ओ आपका इस तरीके से होता है, यहाँ पे क्या होता है हमारा दो लोन पेयर, तो ये प्लेनर नहीं है तो ये होगा ही नहीं, ये ऑप्शन भी नहीं होगा। और यहाँ पे अब आपको क्या दिया हुआ है जिनॉन ओ फोर, तो जिनॉन ओ फोर में आपका क्या होता है देखो यहाँ पे ये आठ होता है, मोनोवैलेंट एटम है नहीं, डिवाइडेड बाय टू तो चार, हाइब्रिडाइजेशन क्या आती है एस पी थ्री और इसके पास क्या होता है चार इस तरीके से बॉन्ड पेयर होते हैं, तो xenon double bond O double bond O double bond O और ये इस तरीके से, ठीक है। तो ये भी हमारा टेट्राहेड्रल नहीं होगा। अगर पी एफ थ्री की बात करूँ, किसकी, पी एफ थ्री की, तो आपका फाइव प्लस थ्री हो जाएगा डिवाइडेड बाय टू यानी कि फोर, एस पी थ्री हो गया। यहाँ पे तीन बॉन्ड पेयर एक लोन पेयर है, तो ये आपका पी, ये एफ, ये एफ, ये एफ और एक आपका लोन पेयर हो गया, तो ये भी नहीं है, तो हमारा ऑप्शन थर्ड कैंसिल। अब अगर मैं यहाँ पे बात करूँ किसकी, फोर्थ की, तो आई सी एल टू पॉजिटिव और आई सी एल माइनस की बात कर रहा है। देखो यहाँ पे आपको आई सी एल टू पॉजिटिव है, आई सी एल माइनस है, और कौन सा है देखो तीसरा भी हम देख लेते हैं यहाँ पे सी ओ टू हमने देख ही लिया और जिनॉन ओ थ्री है, ठीक है। आपका क्या है जिनॉन ओ थ्री इस तरीके से। तो इन तीनों की बात करूं मैं तो देखो आपका आयोडीन है seven plus two minus one divided by two यानी कि ये कितना हो जाएगा आपका फोर आ जाएगा। यहाँ पे दो तो बॉन्ड पेयर हो गए और दो क्या हो गए लोन पेयर हो गए, दो बॉन्ड पेयर और दो क्या हो गए आपके लोन पेयर, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा इस तरीके से ये क्लोरीन, ये क्लोरीन और दो क्या होते हैं इसके पास लोन पेयर होते हैं और ओवरऑल इसके ऊपर क्या है पॉजिटिव, तो ये भी प्लेनर नहीं होता, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एस पी थ्री आया। अब आई सी एल माइनस की बात करूँ तो आपका seven plus one plus one हो जाएगा। देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ये आपको आई सी एल टू माइनस है, आई सी एल टू माइनस तो सेवन प्लस टू, तो ये आपका टू से डिवाइड, तो ये कितना हो जाएगा फाइव, यानी एस पी थ्री डी। तो बॉन्ड पेयर कितने हो गए आपके दो और लोन पेयर कितने हो गए तीन। तो हमने अभी ऐसा ड्रॉ करके देखा था आपके तीन लोन पेयर, दो आपके बॉन्ड पेयर हो गए, ठीक है। तो यहाँ आपका देखो एक लोन पेयर, दो लोन पेयर, एक ये लोन पेयर, ये आपका सी एल और ये आपका इस तरीके से सी एल, और यहाँ आपका क्या आ जाएगा, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, इसके ऊपर क्या आएगा, नेगेटिव। तो ये तो हमारा क्या हो जाएगा, लीनियर हो जाएगा, ठीक है, ये तो लीनियर हो गया। अब किसकी बात कर रहा है, जीनॉन ओ थ्री की, तो आपका एट डिवाइडेड बाई टू यानी कि आपका ठीक है फोर आ गया। हाइब्रिडाइजेशन आपकी एस पी थ्री आ गई, बॉन्ड पेयर यहाँ पे तीन होंगे और एक आपका क्या होगा यहाँ पे लोन पेयर होगा, ठीक है। तो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से हो जाएगा, double bond O, double bond O, double bond O और एक आ गया मेरा लोन पेयर। तो ये भी प्लेनर नहीं है, तो हमारा ये ऑप्शन भी कैंसिल, सिर्फ ऑप्शन वन में जितने दिए थे वो आपके प्लेनर थे। Thank.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।